दोस्तो अच्छा समय आने से पहले मा लक्ष्मी देती है ये पांच सुबसंकेत। दोस्तो माता लक्ष्मी किसी भी घर में निवास करने से पहले कुछ संकेत जरूर देती है। आज हम आपको उन संकेतों के बारे में बताने जा रहे है। अगर आपके साद भी कुछ ऐसा ही हो रहा है, तो समझ जाईए कि बहुत जल्दी ही आपकी किस्मत बदलने वाली है। दोस्तो किसी भी मनुष्य के जीवन में अच्छा और बुरा समय आता जाता रहता है। सुख के बाद दूख और दूख के बाद सुख जरूर आता है। ये जीवन के दो चक्र है। अच्छा और बुरा समय एक दूसरे से विप्रीत होते है। इस संसार में हर मनुष्य बुरे समय से छुटकारा पाना चाहता है और अच्छे समय की कामना करता है। अइसे में एक अच्छा विक्ती वही है जो दोनो समय में भगवान का समरंद करे। दोस्तो अच्छा या बुरा समय आने से पहले भगवान हमें संकेत जरूर देते है। लेकिन हम मनुष्य अपने कारियों में इतना व्यस्तर हते है कि उन संकेतों को समझ ही नहीं पाते। बहुत ही चंचल सभाव की होती है और वह कभी भी एक जगह नहीं रहती। अगर कोई इंसान माता लक्ष्मी जी की पुजा सच्चे मन से करता है कभी किसी का दिल नहीं दुखाता। ऐसे में उन पर माता लक्ष्मी जी प्रसन्न हो जाती है और उन्हें धन सुक सम्भुद्धी का आशिरवाद देती है तो आईए जानते है उन संकेतों के बारे में लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेश्ट है कि वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर दे रही है आपके घर आगमन के लिए समझ जाईए कि माता लक्ष्मी जी आपसे काफी प्रसन्न है भोर के समय आपको जाडू का दर्शन दिख जाना माता लक्ष्मी जी के आगमन का संकेत है क्योंकि जाडू में माता लक्ष्मी जी का वास माना जाता है दोस्तों माता लक् पास आके तो समझ जाए कि माता लक्ष्मी जी आपसे बहुत प्रसन्न है क्योंकि उल्लू माता लक्ष्मी जी का वाहन है और जल्दी ही माता लक्ष्मी जी की आप पर कुरुपा होने वाली है जहां उल्लू होता है वहां माता लक्ष्मी जी जरूर आती है अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो माता लक्ष्मी जी आप पर बेहत प्रसन्न है और आप माता लक्ष्मी जी का जाप करना शुरू कर दिजिए। कोई भी ऐसा काम न करे जिससे माता लक्ष्मी जी आपसे नाराध हो ताकि आने वाला धन आपसे वापस न लोड जाए। तीसरी चीज अगर आपके घर के पेड़ पउधे सुखे हुए है और अचानक से हरे भरे हो जाए और आपके आसपास अचानक से हरियाली बढ़ जाए या फिर हरी भरी चीजे आपको ज़्यादा आकर्शित करने लगे तो समझ लिजिए कि माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके उपर बरसने वाली है अगर आपको आपके आसपास अचानक से सुबह सुबह गन्ने दिखाई दे तो समझ लिजिए कि ये सुबह संकेत है माता लक्ष्मी जी के आगमन का आपके दिन पलटने वाले है ये सुबह संके पहले संगीत का आवाज सुनाई देना ही लक्ष्मी जी के आगमन का सुबसंकेत माना जाता है। लेन देन के समय अगर पैसे आपके हाथ से छूट जाए, तो समझ लिजिए कि धनलाब होने वाला है, कही जाते वक्त अगर नेवला आपका रस्ता काड़ जाए, या फिर सपने में दिख जाए, तो ये माता लक्ष्मी जी के आने का शुबस अंकेत है, माता लक्ष्मी जी आपके घर में नित्य निवास करने वाली है, सुबह सुबह अगर कोई दूद दे कर जाए, पैसे वापस दे कर जाए आपका उधार दिया हुआ, तो समझ लिजिए कि ये माता लक्ष्मी जी के आने का शुबस अंकेत है, माता लक्ष्मी जी आपके घर में नित्य निवास करने वाली है तो दोस्तो इन पांच संकेतों से माता लक्ष्मी जी आपको संकेत देती है आने का उनके आगमन का तो दोस्तो अगर आपको ये पांच सुबसंकेत दिखाई दे तो समझ जाईए कि माता लक्ष्मी जी आपके उपर बेहद प्रसन्न है और जल्द ही उनका आगमन आपके जीवन में होने वाला है दोस्तो कमेंट में जरूर लिखिएगा जय मालक्ष्मी और विडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिएगा धन्यवाद